दम्दमा साहिब के जत्यदार ग्यानि गुर्मुक्वक सिंग का कहना है कि वो उस समय तक 5 सिंख साहबानों की बैठका हिसा नहीं बनेगे जब तक बैठकों को बंद कमरों में करने की बजाए शुरियकाल तक्त साहय पर नहीं किया जाता। दरसल सोंबार को पाच तक्त सहेबानों के जथेदारों की पैठक हुई थी जिसमें ग्यानी गुर्मुख सिंग गैर हाजे रहे थे क्या सच में सिख पंत चक्र व्यूह में फसा हुआ है दरसल दमदमा सहिब की जथदार ग्याने गुर्मुख सिंग के इन शब्दों ने एक तरह की नई बहस को जन्म दे दिया है गुर्मुख सिंग ने पांच सिंग सहिबानों के बैठक बंद कमरों की जगह श्रीयकाल तक्त सहिब पर रखने की मांग की है गुर्मुक सिंग ने साप कर दिया है कि वो तब तक पांच सिंग साहिबानों के बैठक का हिस्सा नहीं बनेंगे जब तक ये बैठक बंद कमरों के बजाए सुरेयकाल तक सहीद पर नहीं होगी हुए है और मैं तां डेड़ साल तो लएके सिंग साहब जिनों बड़े अदुब सब्कार विच बेंती करदा आया कि मीटिंग जड़िया पंसरी अकाल तक साहब जी ते कर दे आईए वही अपना पंजाब बाची के त्रिलोचन सिंग ने जथदार गुर्मप सिंग के बयान का स्वागत किया है उन्होंने कहा कि फैसले बंद कमरे में नहीं बलकि अकाल तक पर होने चाही जबकि सब्ताधारी कॉंगर्स ने फिलहाल कुछ भी कहने से इंकार किया है पता ता लगे भी दोशी को ना ते उन्हों महसूस हो भी मैं जड़ा किते नहीं किते दोश कीता सिता मेरे खिलाफ है उपनली अज़ फैसला कीता दरसल सौंबार को टेरा से समर्थन मामले को लेकर सिंग साहवानों की बैठक होई थी जिसमें दमदमा साहिब की जथिदार ग्यानी गुर्मुक सिंग शामिल नहीं हुए थे ग्यानी गुर्मुक सिंग है जिन्होंने ये कहा है कि जब तक बंद कमरों में जो है फैसले लेने नहीं किये जाते तब तको मीटिंग्स अटेंड नहीं करेंगे और इसी परज़ादा चानकारी के लिए हमारे साथ जी मीरिया सवादाता राजन गुसाई अम्रित सर से जूर चुके है राजन तो एक बेहद बड़ी बात जो है ग्यानी गुर्मुक सिंग ने कह दी है जिससे पूरे इन फैसलों की स्थिति पर बैठकों पर सिक्पंत में जिस तरह से बैठके हो री है आकालतक्साहि में जैसे बैठके होई होुई है उस पर जुरूर सवाल ख़ड़ा कर दिया है और इसी को आधार बनाकर यानि गुर्मुक सिंग ने ये कहा है कि जो पंथ की मर्यादा है उसके अनुसार जो भी पांचों तक्तों की जो बैठक होनी है एह मुद्दों पर जो विचार चर्चा होनी है वो श्रीयकाल तक साहिप पर होनी चाहिए नाकी सचीवाले के बंद कमर critical Фैmeyer के फेरक जाद रहिए करन जालन व्राव मेसीय फैसले लेते हैं उनकी अपने फैसले नहीं होते तो कहीν न कहीं गुर्मुक सिंग ने भी यही इशारा किया और उनका इशारा ये भी है कि बंध कमरों में स्यासी दबाव के कारण फैसले लिए जा रहे जिसके कारण पंथक मर्यादा का भी हनन हो रहा और उन्होंने साफ स्पष्ट कर दिया कि जब तक विचार चर्चा जो होनी है किसी भी मुद्दे पर पंथक मुद्दो पर जो भी विचार होने है पा अभी तक ना तो कल से उनका कोई बयान आया से ना स्रियकार तक साहिब के जथेदार की और से कोई बयान आया है क्या अभी वो इस पर कोई रुक्स पष्ट कर रहे हैं या अभी तक सिर्फ चुपें है जी इंदर बिल्कुल अगर बात की जाए प्रोफेसर किरपासिंग बडूंगर उनका साफ तोर पर अगर कुछ पत्रकारों ने उनसे पूछा भी था कि ग्यानी गुर्मुक सिंग ने ये कहा है कि बंद कमरों में बैठक नहीं होनी चाहिए शियकाल तक साहिपर होनी है वो जो है निश्पक्ष है और उनके फैसले जो है उन पर सब्सक्राइब किसी तरह का किन्तू प्रंतू नहीं कर सकती है अगर जतेदार ग्यानी गुर्मुक सिंग की जाए तो वह अभी तक इस मुद्दे पर सामने नहीं आया है उनसे संपर करने की कोशिश भी की गई है फिल्हाल थोड़ी देर में अब पता चलेगा के ग्यानी गुर्मुक सिंग अपना रुक्स पश्ट करते हैं या वो अम्री सर ने हैं या कहां पर है तो उनसे भी बात करने की कोशिश की जाएगी कि आखिर जो गुर्मुक सिंग में जो मुद्दा उठाया उस मुद्दे मे लेने की कोशिश की जाएगी